सभी भेनों को मेरा नमस्कार सश्रीकाल हिंदी समझ में आईगी न आज मैं यहां पर भगवंत मान के लिए वोट मांगने आई हूँ आप सबसे भगवंत मेरे हस्बेन भगवंत मान को अपना छोटा भाई समझते हैं तो मेरे तो देवर हुए भगवंत बहुत ही इमानदार और बहुत ही अच्छे पिछले आच साल से आप सब नहीं जिताया है उनको वो आच साल से संग्रूर से संसद हैं और आप पंजाब की सेवा में लगए हैं जब से आपको मालूम होगा कि संसद में खाली वही है एक संसद जो पंजाब के मुद्दे उठाते हैं और अभी बल आपका बेटा है भगबन आपका भाई है बहुत महनती है इमानदार है और उसको उसको न एक जनून है पंजाब के लिए कुछ अच्छा करना है अगर आप भगबन को वोट नहीं देंगे न तो अपने पाउं पर पुलाड़ी मानने वाली बात हो जाएं आपको उसके सपन सपने को भी पूरा करना है अपने सपने को भी पूरा करना है आम आत्मी पार्टी है आम आत्मी पार्टी का एक ही सपना है हर घर में तरक्की पहुंचे हर घर तरक्की करें कैसे हर घर में हर घर में बिजली पानी मुफ्तो मुफ्त मिले बेसिक सहूलियत मिले सिक्ष्य तो, स्कूल अच्छे बने, सरकारी स्कूल में बच्चे पढ़के अच्छे शिक्षितों बाहर ना जाए पढ़ने के लिए ये बाहर ना जाए नौकरी के लिए अस्पताल अच्छे बने, इलाज अच्छा हो, वो भी मुफ्त, अब आप सोचिए, ये सब चीजे अगर आपको सरकार देगी, मुफ्त में देगी, तो आपकी बचत भी होगी, घर में और आपका पैसा बचेगा, तो आप कुसी और काम में खच कर सकते हैं, है न अच्छी बा ये सब आमाद्मी पार्टी के वादे नहीं है, ये सब गैरंटी है, गैरंटी कैसे हैं, गैरंटी इस तरह हैं से हैं कि ये सब कुछ दिल्ली में हो चुका है, और अब हो भी रहा है, और भी बहुत कुछ हो रहा है, आपके रिष्टेदार हैं दिल्ली में, उनसे पूछी र उशाली आने वाली है आपको मालूम दिल्ली में महिलाएं बस में free सफर करती हैं उनका कोई किराया नहीं लगता ऐसे ही अगर पंजाब में आमाद्मी पार्टी की सरकार आती है तो जैसे कि नरेंदर ने बताया, हर्षिता ने बताया, इन्होंने बताया कि हजार हर महिला को हजार अजार रुपिया मिलेगा मज़े आएंगे आप कुछ भी उससे कुछ भी करिए कोई पूछने वाला नहीं है आप अपनी बेटी को दें, बच्चों को दें परिवार में खर्च करें अपने मनपसंद का सूट लें कुछ भी करें उससे आपकी मर्जी मैं मैं इंकम टेक्स में अफसर थी पहले और मेरे को अच्छी तनका मिलती थी लेकिन जब मैं अपने मा के यहां जाती थी और जो मा मेरे को वो सो रुपे देती थी न मुठी में भरके उसका आनंदी अलग था आपको भी आमाद्मी पार्टी की सरकार न यह मौका देने वाली है अपनी भी खुशी बेटी की भी खुशी तो आपको अब यह जरू एक बेटी हाँ मैं सुन रही थी अभी थोड़े दिन पहले पंजाब की एक बेटी कह रही थी वो कह रही थी कि मेरी स्कूल की बढ़ाई तो पूरी हो गई और मुझे शहर में जाना है जैसे कि नरिंदर ने भी बताया कितना स्रगल किया उसने वो कह रही थी कि मेरे को कॉलेज जाना है दूसरे शहर में लेकिन मेरे माबाब के पास पैसे नहीं है लेकिन अब अगर आमाद्मी पार्टी की सरकार आ गई तो मुझे हजार रुपे मिलेंगे और जैसे उन्होंने भी गा कि मैं तो मज़े से जाऊंगी कॉलेज पढ़ने के लिए तो ये है खुशी की बात है न अब आपको ये सब पूरा करके दिखाना है आपको वादा करना है कि भगवन्त को जाडू पे बटन दबाना है भगवन्त को चिताना है आमाद्मी पार्टी की सरकार बनानी है आपको गुमान होगा आपके यहां से आपका विधायक पंजाब का मुख्य मंत्री बनेगा तो आप सबको ये वादा करना है बताईए क्या वादा करना है 20 तारीक को आप सबको जाना है वोड़ेने और अपने साथ साथ कम से कम 10 लोगों को आपको और लेकर जाना है और बटन दबाएंगे जाडू का अपने परिवार में अब आपको समझाना है अब आप ज्यादा पावरफुल बैंड, आपको घर में समझाना है कि जाडू पर बटन दबाओ, जाडू पर बटन दबाने का मतलब पंजाब की खुशकाली, आपकी खुशकाली, आप जाएंगे सब, सब वोट देने जाएंगे 20 तारीक को, बटन दबाना है, जोर से करुछंगा करुछंग है, जाशोकाली.